हेलो दोस्तों, आप हैं अपने Science Explainer चैनल पर और मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पीजीटी का जो पेपर हुआ है उसके आंसर की दे रहा हूँ। इससे पहले भी क्वेश्चनों की आंसर की दी जा चुकी है। ये क्वेश्चन नंबर 64 से स्टार्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो 64 नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी माध्यम के लिए ध्रुवण कोण 60 डिग्री हो तो उसके लिए क्रांतिक कोण क्या होगा? तो देखिए, क्रांतिक कोण और ध्रुवण कोण में आपको संबंध बताना है। तो जैसे आपको पता है एन इक्वल टू होता है tan I P, tan I P Brewster का कोण, और एन की वैल्यू होती है N is equal to one upon sine C critical angle के, ठीक है। तो एन को दोनों को आप कंपेयर कर देंगे तो यहाँ से इन दोनों को सॉल्व करके तो साइन सी क्रिटिकल एंगल की वैल्यू आप निकालेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी, राइट आंसर होगा वो 60 डिग्री। तो आपका जो ए ऑप्शन है वो सही ऑप्शन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65 पर 0.5 मीटर लंबा आर्गन पाइप दोनों सिरों पर खुला है, उसके मूल स्वर की आवृत्ति क्या होगी? तो देखिए, दोनों सिरों पर खुले आर्गन पाइप की मूल आवृत्ति का जो फॉर्मूला होता है N equal to V upon two L होता है। तो जब वी की वैल्यू आप 350 लगाएंगे और टू इंटू एल करेंगे, एल की वैल्यू 0.5 मीटर, तो 0.5 का इंटू टू से मल्टीप्लाई करने पर ये 1 आएगा। तो एन की वैल्यू we के इक्वल टू हो जाएगी, जो कि आपकी होगी 350 के बराबर। तो जो ऑप्शन नंबर ए है ये इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66, 27 एक समान पारे की बूंदों में प्रत्येक को 10 वोल्ट विभव तक आवेशित किया जाता है, उसके पश्चात उनको मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाई जाती है, तो बड़ी बूंद का विभव क्या होगा? तो देखिए, जब इसको आप सॉल्व करते हैं तो 27 छोटी-छोटी बूंदों का आयतन बड़ी बूंद के आयतन के बराबर होता है। तो R equal to three R, capital R equal to three small R, और स्मॉल are छोटी बूंद की त्रिज्या है और कैपिटल आर बड़ी बूंद की त्रिज्या है। जब इसको सॉल्व करते हैं तो और उसके बाद विभव निकालते हैं तो V equal to होता है बड़ी बूंद का विभव बड़ी Q upon बड़ी बूंद की धारिता। तो देखिए Q equal to C V, तो C small c छोटी बूंद की धारिता और छोटी बूंद का विभव, और ऐसे कितनी बूंदें बनाई गई हैं, 27 बूंदें बनाई गई हैं। तो 27 into C into V upon four pi epsilon zero capital R, ये गोलीय चालक की धारिता का सूत्र है। और ऐसे ही इसको भी, छोटी सी को भी आप four pi epsilon zero स्मॉल are लगाएंगे तो फोर पाई एप्सिलॉन जीरो से four pi epsilon zero cancel होगा। तो जब ये सभी कुछ सॉल्व करेंगे आप तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, और इसका 90 वोल्ट इसका राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67, तीन बराबर प्रतिरोध आर त्रिभुज की भुजाओं के रूप में जुड़े हैं तो त्रिभुज की किन्हीं दो सिरों के बीच में प्रतिरोध कितना होगा? तो अगर त्रिभुज के रूप में इनको जोड़ा जाए तो कुल जो प्रतिरोध होगा, तुल्य प्रतिरोध, वो D two upon three R होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, दो लंबे समांतर तारों के मध्य की दूरी टू आर है। तारों के, तारों में विपरीत दिशाओं में आई तथा टू आई धाराएं प्रवाहित हो रही हैं, तो मध्य में चुंबकीय क्षेत्र बी कितना होगा? तो मध्य में अगर आप चुंबकीय क्षेत्र निकालेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र बी का फॉर्मूला होता है mu naught upon two pi I upon R, इस तरीके से। और दोनों ही राइट हैंड रूल से लगाएंगे तो दोनों तारों के, अ, जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशाएं हैं वो नीचे की तरफ होंगी, जुड़ जाएंगी। और जोड़ने के बाद में I one I to को जोड़ने के बाद में जो टोटल आंसर आएगा वो बी। यहाँ पे मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं इसका ऑप्शन ही बता रहा हूँ। तो बी जो ऑप्शन होगा इसका वो राइट ऑप्शन होगा, 68 का बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, निम्न में से कौन सा एन पी एन ट्रांजिस्टर का प्रतीक है? तो देखिए N P N transistor, N P और एन ट्रांजिस्टर, तो पी टू एन डायरेक्शन अगर लगी होती है तो वो एन पी एन ट्रांजिस्टर का साइन होता है। तो देखिए ये है बी, या देखिए इस तरीके का सिंबल है इसका, बेस टू एमीटर, तो इसका जो बी ऑप्शन है ये राइट राइट ऑप्शन है इसका। तो 69 का राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, एक तत्व एक्स परमाणु क्रमांक 84 और परमाणु भार 202 से एक अल्फा कण और फिर एक बीटा कण उत्सर्जित होता है, तो यदि अंतिम उत्पाद वाई, ए और बी इस तरीके से बने तो ए और बी के मान कितने होंगे? तो देखिए जैसे आपको पता है किसी रेडियो एक्टिव तत्व से जब अल्फा कणों का विसर्जन होता है, जब अल्फा कण निकलते हैं तो परमाणु क्रमांक में 2 की कमी तथा परमाणु भार में 4 की कमी हो जाती है। तो जब एक्स में से आप पहले अल्फा कण निकालेंगे तो परमाणु भार इसका 198 होगा, 4 की कमी आएगी, परमाणु क्रमांक में 2 की कमी, परमाणु क्रमांक इसका 82 हो जाएगा। और जब इसमें बीटा कण निकलेगा तो बीटा कण निकलने से परमाणु क्रमांक में केवल 1 की वृद्धि होती है, जबकि परमाणु भार में कोई चेंज नहीं होता। तो जो इसका आंसर होगा वो एक ही जगह पर तो होगा 83, ठीक है, और परमाणु भार होगा 198। तो इसका जो बी ऑप्शन है वो राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर बी होगा।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, निम्न में से कौन सा असत्य है? तो देखिए इसका जो असत्य है वो है आपका डी ऑप्शन, धन पाई मेसॉन एक स्थायी कण लिखा हुआ है, जबकि ये स्थायी कण नहीं होता, ये विखंडित होता रहता है, अनस्टेबल एलिमेंट है। तो इसका जो सेवेंटी वन का राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए न्यूटन का सूत्र है। तो इन चार ऑप्शन में से कौन सा इसका सूत्र है? तो इसका जो न्यूटन का सूत्र राइट ऑप्शन है, न्यूटन का सूत्र, वो बी ऑप्शन आपका राइट है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, एक प्रिज्म का कोण सिक्सटी डिग्री और अल्पतम विचलन कोण थर्टी डिग्री है, तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होता है? तो अपवर्तनांक के लिए सूत्र होता है N equal to sine A plus delta M by two upon sine A by two. जब इसकी वैल्यू को ए की जगह पर सिक्सटी लगाएंगे, डेल्टा एम की वैल्यू थर्टी लगाएंगे, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट ऑप्शन होगा। तो इसका option number two right option होगा। ठीक है, ये थे आपके सेवेंटी थ्री तक के क्वेश्चन। Thank you.